Welcome to Learner Bee Extra. I am Shivani Chauhan और हम देखेंगे इस वीडियो में सेवन्थ क्लास की मैथ्स की बुक का चैप्टर टू Exercise 2.4 के क्वेश्चन थ्री और फोर। इससे पहले का चैप्टर, इससे पहले की Exercise और पूरी बुक हमारी मैथ्स की कवर्ड है, साइंस की भी कवर्ड है बच्चों, इंग्लिश, हिस्ट्री, आपका पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट है। आपको सिर्फ जब भी कुछ सर्च करना है तो आगे लिखना है लर्नर बी। तो चलिए आगे के क्वेश्चंस देखते हैं। आप लर्नर बी जब लिख करके सर्च करेंगे कोई भी चैप्टर तो आप लोगों को ईजीली मिल जाएगा। तो अच्छा छोटा कर लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट और सेकंड तो हमने देख लिए इस Exercise के 2.4 के। अब हम क्वेश्चन थ्री से स्टार्ट करते हैं। तो देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर थ्री है। क्वेश्चन नंबर थ्री का जो फर्स्ट पार्ट है उसमें हमें बताया गया है seven by three divide by two. इससे पहले के क्वेश्चन में जो फर्स्ट क्वेश्चन था उसमें भी यही किया था हमने, बस उसमें देखो क्या था, आगे क्या करना है इसमें सिंपल सा देखो सेवन बाई थ्री है तो यहाँ पे सेवन बाई थ्री लिख दो, डिवाइड की जगह क्या लगाओ, मल्टीप्लाई लगा दो, और जो टू है ना इसको क्या कर दो, उल्टा कर दो। तो टू का मतलब क्या होता है, इसके नीचे होता है वन हमेशा। देखो कभी भी आप थ्री लिखते हैं, फोर लिखते हैं तो आप अपॉन वन अपॉन वन कभी लिखते नहीं हैं, बट हमेशा इसके नीचे ये होता है, वन लिखना ज़रूरी नहीं होता, पर जब हमें उल्टा करना है तो तो लिखना पड़ेगा। तो यानी कि ये जो टू था इसकी जगह आप लोग क्या लिख दोगे, वन अपॉन टू लिख दोगे। तो ये क्या हो जाएगा, सेवन वन जा सेवन और थ्री टू जा सिक्स। तो हमारे पास आंसर क्या आ गया, हमारे पास आंसर आ गया सेवन अपॉन सिक्स। अब इसको हम लोग मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। तो मिक्स्ड फ्रैक्शन में कैसे कर देते हैं कन्वर्ट, ये देखो सिक्स है, इसको ऐसे देखो मिक्स फ्रैक्शन में ऐसा होता है कि ये सिक्स है, ये तो ऐसे का ऐसे ही रहता है, बस ऊपर नीचे कुछ अलग आ जाता है। तो सिक्स से सेवन को डिवाइड करो तो सिक्स वन जा सिक्स, तो क्या बचा रिमाइंडर, रिमाइंडर बचा वन। तो जो रिमाइंडर बचता है वो ऊपर आता है और ये जो इधर होता है ये साइड में आ जाता है। इस केस में ये दोनों के दोनों वन थे तो वन वन अपॉन सिक्स हमारे पास आंसर आ गया। तो फर्स्ट पार्ट हो गया। सेकेंड पार्ट देख लेते हैं। सेकेंड पार्ट में हम लोगों को बोला गया है four upon nine divided by five. तो four upon nine divided by five क्या हो जाएगा, बिल्कुल ऐसे ही फोर अपॉन नाइन लिखो, डिवाइड के बाद जो नंबर है उसको उल्टा कर दो, डिवाइड की जगह मल्टीप्लाई लगाओ और फाइव की जगह आप वन अपॉन फाइव लिख दो। कैसे, क्योंकि फाइव अपॉन वन होता है, हमेशा हमें सिर्फ लिख के नहीं दिखाते हैं क्योंकि ज़रूरी नहीं होता, बट जब उल्टा करना है तो ऊपर वन और नीचे फाइव, मल्टीप्लाई कर दो, फोर वन ज़ा फोर और नाइन फाइव ज़ा क्या होता है फोर्टी फाइव। तो फोर अपॉन फोर्टी फाइव हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा। अब आपने यहाँ पे मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट किया था, क्यों किया था, क्योंकि इसमें डिनोमिनेटर जो है नीचे वाला होता है, डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर हमारा छोटा था। जब हमारा न्यूमरेटर छोटा होता है और डिनोमिनेटर बड़ा होता है ना, जब ऐसे होता है तो हम इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं। और मिक्स फ्रैक्शन में कब कन्वर्ट करते हैं हम लोग, जब हमारा न्यूमरेटर बड़ा होता है, तो इसलिए इसको हम लोग ऐसे ही छोड़ देंगे।
थर्ड है हमारा six upon thirteen divided by seven. तो सिक्स अपॉन थर्टीन डिवाइड की जगह मल्टीप्लाई, सेवन की जगह वन अपॉन सेवन उल्टा कर दिया। सिक्स वन जा सिक्स और थर्टीन सेवन सा क्या होता है, थर्टीन इंटू सेवन मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर आता है नाइन्टी वन। तो इस थर्ड वाले का आंसर आ गया six upon ninety one. Fourth part देख लेते हैं। देखो फोर्थ पार्ट में हमें बोला गया है four one by three, four one by three को डिवाइड करना है किससे, थ्री से डिवाइड करना है। तो सबसे पहले तो हमें मिक्स फ्रैक्शन है, अब इसको थोड़ा कन्वर्ट कर लेते हैं। तो थ्री तो ऐसे ही आ जाएगा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, मतलब फोर और थ्री की मल्टीप्लाई होगी और वन ऐड होगा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व प्लस वन थर्टीन और डिवाइडेड बाय थ्री। फिर इसको क्या लिखोगे, थर्टीन अपॉन थ्री तो ऐसे ही लिख दोगे, डिवाइड की जगह मल्टीप्लाई लगाओगे और वन थ्री की जगह वन अपॉन थ्री। तो थर्टीन वन जा थर्टीन और थ्री थ्री जा नाइन, तो थर्टीन अपॉन नाइन आ गया आंसर। अब इसको डिवाइड कर दो, थर्टीन को नाइन से डिवाइड कर दो तो थर्ट नाइन वन जा नाइन और थर्टीन में से नाइन जाएगा तो बचेगा फोर, तो क्या आएगा नाइन ऐसे ही उतार दो, फोर जो रिमाइंडर था इसको ऊपर लिख दो और इसको वन चलो यहाँ पे लिख देते हैं, वन जो यहाँ साइड में था इसको ऐसे आ जाएगा। ये तो करना आता है ना बच्चों आपको, क्या किया समझ में आया या नहीं आया, वो दोबारा से बता देती हूँ एक बार। फोर वन अपॉन थ्री था, फोर वन अपॉन थ्री को आप लोग जैसे कि कैसे कन्वर्ट करते हैं, देखो यहाँ पर अब वर्क चल रहा है ना ये पूरा, तो थ्री है तो हम लोग एज it is उतार देंगे, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और प्लस का वन इस वन को प्लस करेंगे तो थर्टीन अपॉन थ्री हमारे पास आंसर आ गया था। डिवाइड, अब डिवाइड की जगह मल्टीप्लाई कर दो, थ्री की जगह वन अपॉन थ्री कर दो, तो थर्टीन इंटू वन कर दो, थर्टीन वन जा थर्टीन और थ्री थ्री जा नाइन, और फिर इसको थर्टीन अपॉन नाइन को मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर दो, थर्टीन को नाइन से डिवाइड करोगे तो नाइन वन जा नाइन और रिमाइंडर बचा फोर, तो फोर ऊपर और ये नाइन नीचे और ये वन साइड में, तो नाइन तो नीचे ही था, बस जो नीचे बचता है उसको ऊपर लिख देते हैं और इधर वाले को साइड में। देखो फिफ्थ पार्ट में हमें क्या बोला गया है, three one upon two divided by four. तो देखो पहले जैसा ही कर दिया इन्होंने फिर से, तो देखो अब यहाँ पे टू है, इस टू को तो ऐसे ही नीचे उतार दो, थ्री टू जा सिक्स, थ्री की मल्टीप्लाई टू से और वन प्लस थ्री टू जा सिक्स प्लस वन सेवन आ रहा है समझ। थ्री टू जा टू तो पहले ऐसे ही लिख दिया, फिर थ्री इंटू टू होता है सिक्स और सिक्स प्लस वन होता है सेवन, तो सेवन अपॉन टू लिख दिया। फिर डिवाइड की जगह मल्टीप्लाई और फोर की जगह फोर का उल्टा वन अपॉन फोर, तो ये आ गया। अब सेवन वन जा सेवन और फोर टू जा एट। अब ज़रा देखो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर न्यूमरेटर छोटा है डिनोमिनेटर बड़ा है। जब डिनोमिनेटर बड़ा होता है तो हम ऐसा ही छोड़ देते हैं, न्यूमरेटर अगर होता ना बड़ा तो हम मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते हैं। अब हमारा इस क्वेश्चन का लास्ट पार्ट है four थ्री बाय सेवन तो इस क्वेश्चन का लास्ट पार्ट है हमारा four three by seven divided by seven. ठीक है तो इसको हम लोग करेंगे तो फोर थ्री बाई सेवन को हम लोग क्या लिखेंगे, क्योंकि ये मिक्स फ्रैक्शन है, अब इसको हम लोग कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो सेवन जो नीचे है डिनोमिनेटर में उसको ऐसे ही उतार दो। सेवन फोर ज़ा क्या होता है, ट्वेंटी एट होता है, और इस ट्वेंटी एट को आप थ्री में ऐड करोगे तो ट्वेंटी एट प्लस थ्री क्या हो जाएगा, ट्वेंटी एट प्लस थ्री क्या हो जाएगा, थर्टी वन। तो सेवन फोर जा ट्वेंटी एट और ट्वेंटी एट में थ्री प्लस करोगे तो हमारे पास आ जाता है थर्टी वन। डिवाइड की जगह आप क्या लगा दो, मल्टीप्लाई लगा दो, और सेवन को आप लोग वन अपॉन सेवन लिख दो। थर्टीन वन ज़ा क्या होता है, थर्टीन होता है, थर्टीन वन ज़ा तो, और सेवन सेवन ज़ा क्या होता है, सेवन सेवन ज़ा होता है फोर्टी नाइन। तो हमारा डिनोमिनेटर बड़ा था तो हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। तो यानी कि हम लोगों का ये फिफ्थ पार्ट भी यहाँ पर हो गया, सॉरी सिक्स्थ पार्ट हो गया। आ गया समझ कैसे किया हम लोगों ने, हम लोगों ने सेवन को ऐसे उतार दिया, सेवन फोर जी twenty eight, twenty eight plus three thirty one, divide की जगह मल्टीप्लाई, सेवन की जगह वन अपॉन सेवन और आंसर निकाल दिया। अब हमारा लास्ट क्वेश्चन इस एक्सरसाइज का question number four. Question number four भी यही है जो ये वाला था। तो two upon five divided by one upon two, तो two upon five divided by one upon two जब हम करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा टू अपॉन फाइव आ गया। डिवाइड की जगह क्या करोगे, मल्टीप्लाई, और वन अपॉन टू था तो वन अपॉन टू का उल्टा क्या होता है, टू अपॉन वन हो जाएगा, है ना। ऊपर वन था तो नीचे वन अपॉन टू था ना ये, तो टू अपॉन वन हो जाएगा। तो बस टू टू ज़ा फोर और फाइव, तो हमारा फर्स्ट का आंसर आ गया, फर्स्ट पार्ट का फोर अपॉन फाइव। नेक्स्ट देख लेते हैं, इसका है four upon nine divided by two upon three. अब देखो क्या करेंगे, फोर अपॉन नाइन को एज it is उतार दो, डिवाइड की जगह मल्टीप्लाई लगा दो और इसको उल्टा कर दो, टू अपॉन थ्री की जगह क्या लिख दोगे, थ्री अपॉन टू, और फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और नाइन टू ज़ा एटीन। तो नीचे वाला ऊपर वाले से बड़ा है तो ऐसे ही छोड़ देंगे, बट यहाँ पे देखो कि ये टू की टेबल में आते हैं दोनों, तो काट देते हैं, टू सिक्स जा ट्वेल्व और टू नाइन जा एटीन, तो six upon nine, six upon nine भी थ्री से कट जाएगा तो थ्री टू जा सिक्स और थ्री थ्री जा नाइन। तो इसका आंसर आ गया टू अपॉन थ्री। क्यों? क्योंकि भाई जो अगर एक सेम टेबल में आ रहे होते हैं तो हम लोग काट देते हैं, तो हमने कर दिया। अब थर्ड पार्ट देख लो, थर्ड पार्ट है three upon seven divided by eight upon seven. तो फिर से यही करेंगे, थ्री अपॉन सेवन लिख दो, मल्टीप्लाई का साइन लगा दो, एट अपॉन सेवन की जगह सेवन अपॉन एट लिख दो। अब ज़रा देखो सेवन और सेवन कट गया, ऊपर थ्री है नीचे क्या है एट है, तो ये आंसर क्या आ गया थ्री अपॉन एट आ गया थर्ड पार्ट का आंसर।
तो ये तीन हो गए, तीन पार्ट। अब नेक्स्ट पार्ट देख लेते हैं, फोर्थ पार्ट। फोर्थ पार्ट में क्या है, two one upon three divided by three by five. तो अब इसको पहले चेंज करना पड़ेगा, तो थ्री को ऐसे करके लिख दो, थ्री टू जा सिक्स और प्लस वन सेवन, फिर डिवाइड की जगह क्या कर दो, मल्टीप्लाई लगा दो, और थ्री अपॉन फाइव को क्या लिख दो, फाइव अपॉन थ्री लिख दो, राइट। अब इसको सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव और अपॉन का नाइन। अब देखो ज़रा, ऊपर वाला बड़ा है तो और नीचे वाला छोटा है, तो वही फ्रैक्शन मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करो। नाइन तो नाइन की जगह तो नाइन ही आ जाएगा, है ना। अब बाकी क्या आएगा, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव और नाइन फोर ज़ा क्या होता है, नहीं नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन और तीन और फाइव सिक्स सेवन एट, तो एट बच जाएगा यहाँ पे नीचे। तो नीचे एट बचा तो ये ऊपर एट लिख देंगे। ये साइड में जो साइड में होता है तो इसको इधर साइड में लिख देते हैं। तो हमारा फोर्थ वाले का क्या आंसर आ गया, फोर्थ वाले का आंसर आ गया थ्री एट अपॉन नाइन। तो टू वन बाई थ्री जो था, थ्री टू जा सिक्स और प्लस वन सेवन, यानी कि सेवन बाई थ्री आंसर आया था इसका। फिर डिवाइड की जगह मल्टीप्लाई लगा दिया, थ्री अपॉन फाइव की जगह फाइव अपॉन थ्री कर दिया और फिर सॉल्व कर दिया आगे। तो फोर्थ पार्ट ये हो गया। अब इसी तरीके से आगे फिफ्थ पार्ट देख लेते हैं। फिफ्थ पार्ट में भी हमें मिक्स फ्रैक्शन दे रखी है, परेशान करते रहता है। मिक्स फ्रैक्शन से पहले हटाओ और फिर मिक्स फ्रैक्शन में दोबारा कन्वर्ट भी करो, बार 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 बार। तो देखो, तो अब देखो फिफ्थ वाला देख लेते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन क्या है हमारा, फिफ्थ क्वेश्चन ये है। फिफ्थ में हमें बोला गया है थ्री वन बाई टू को डिवाइड करना है एट बाई थ्री से। तो हम लोग क्या करेंगे, टू को तो ऐसे ही नीचे उतार देंगे, फिर थ्री इंटू टू क्या हो जाएगा सिक्स और प्लस का वन यानी कि सेवन। तो देखो यहाँ पे, देखो यहाँ पे थ्री वन बाई टू को आप लोग क्या करोगे, टू नीचे लिख दोगे और थ्री टू जा सिक्स और प्लस वन सेवन यानी कि सेवन बाई टू हमारा यहाँ पे आ गया था, तो हमने सेवन बाई टू लिख दिया। फिर हमने डिवाइड की जगह मल्टीप्लाई का साइन लगाया, एट अपॉन थ्री था तो एट अपॉन थ्री को हम उल्टा कर देंगे यानी कि थ्री अपॉन एट कर देंगे। तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन और एट टू जा सिक्सटीन, ऊपर वाला बड़ा है नीचे वाला छोटा है, तो सिक्सटीन से ट्वेंटी वन को डिवाइड करेंगे। तो सिक्सटीन से ट्वेंटी वन को डिवाइड करा तो सिक्सटीन ट्वेंटी वन, तो यहाँ पे वन टाइम्स जाएगा, सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन, तो ट्वेंटी वन में से सिक्सटीन कटेगा तो हमारे पास क्या बचेगा फाइव, और जो सिक्सटीन है इसको तो हमने नीचे उतार दिया था, ये फाइव ऊपर आ जाएगा और ये वन यहाँ पे साइड में आ जाएगा। तो फिफ्थ पार्ट हो गया। सिक्स्थ पार्ट में देखो क्या होगा, सिक्स पार्ट में थोड़ी सी अलग चीज़ है कि ये इधर साइड वाला हम लोगों को मिक्स्ड में दिया हुआ है, तो टू अपॉन फाइव तो देखो एज it is रहेगा, डिवाइड का साइन एक बार लगा दो क्योंकि इसको सॉल्व कर लेते हैं पहले। टू ऐसे ही लग दो तो टू वन ज़ा टू और प्लस वन थ्री, तो थ्री बाई टू, डिवाइड की जगह मल्टीप्लाई, थ्री बाई टू को उल्टा करेंगे, थ्री बाई टू को जब हम उल्टा करेंगे तो क्या आ जाएगा टू अपॉन थ्री, और फिर टू टू ज़ा फोर और फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, नीचे वाला बड़ा है तो हम ऐसे ही यही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक हो गया। अब सेवेंथ देख लेते हैं, समझ में आ गए ना ये वाले दोनों, देखो है ना, ये है सॉल्यूशन है, आप लोग नोट कर सकते हो पॉज करके जाओ तो। तो फोर्थ जो सेवेंथ वाला पार्ट है हमारा, सेवेंथ वाला पार्ट में हमें three one by five divided by वन टू बाई थ्री हमें दिया हुआ है। तो देखो फाइव ऐसे उतार दो, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, इससे इसकी मल्टीप्लाई और ये वाला ऐड, फाइव थ्री जा फिफ्टीन प्लस वन सिक्सटीन और डिवाइड थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री और प्लस टू, थ्री वन ज़ा थ्री और प्लस टू क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, है ना। तो अब ये हमारे ये वाले आ गए। अब देखो अब सिक्सटीन अपॉन फाइव डिवाइड की जगह मल्टीप्लाई और ये वाला उल्टा थ्री अपॉन फाइव हो जाएगा ये, है ना। और सिक्सटीन थ्री जा क्या होता है, सिक्सटीन थ्री जा होता है फोर्टी एट और फाइव फाइव ज़ा होता है ट्वेंटी फाइव। इसको मिक्स फ्रैक्शन में मैंने कन्वर्ट करूँगी तो यहाँ पे आ जाएगा ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव को देखो ट्वेंटी फाइव से हम फोर्टी एट को डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी फाइव वन जो ट्वेंटी फाइव और ये तीन बचेगा और ये बचेगा यहाँ पर दो, तो ट्वेंटी थ्री रिमाइंडर बचा है, तो ट्वेंटी थ्री यहाँ पे आ जाएगा और ये जो वन था ये साइड में आ जाएगा। तो आंसर क्या आ गया, आंसर आ गया हमारा one twenty three upon five. तो क्या क्या किया हमने इसमें, पहले इसको कन्वर्ट किया मिक्स फ्रैक्शन से, फिर डिवाइड का साइन हटा के मल्टीप्लाई लगाया, इसको उल्टा किया और फिर उसके बाद ये हमारा रफ वर्क था, डिवाइड करा था। लास्ट क्वेश्चन है हमारा eighth, eighth question two one upon five divided by one one upon five. तो देखो two one upon five, five ऐसे उतार दो, फाइव टू जा टेन प्लस वन अलेवन, डिवाइड की जगह मल्टीप्लाई, फाइव टू जा six plus one, sorry five one ज़ा फाइव प्लस वन सिक्स, तो सिक्स अपॉन डिवाइड का साइन लगाओ अभी, तो सिक्स अपॉन फाइव, ठीक है। अब हम डिवाइड का साइन हटाते हैं तो क्या हो जाएगा, डिवाइड की जगह multiply, six upon five, five upon six हो जाएगा, तो फाइव से फाइव कट गया, तो क्या बचा, अलेवन अपॉन सिक्स बचा। अब देखो नीचे वाला छोटा है तो मिक्स फ्रैक्शन में हम कन्वर्ट करेंगे, सिक्स से डिवाइड करो अलेवन को तो सिक्स वन ज़ा सिक्स और फिर क्या हो जाएगा चार और एक पाँच, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा सिक्स ऐसे ही आ जाएगा, रिमाइंडर में फाइव है तो जो रिमाइंडर में होता है वो ऊपर जाता है और जो इधर होता है वो साइड में। तो आंसर आ गया वन फाइव अपॉन सिक्स और यहाँ पे हमारी एक्सरसाइज हो गई कंप्लीट। Thank you.